नमस्कार दोस्तों आप सभी कर सवागत आपी तगरा किया गया है सेलर की तरफ से तो थन्सब लोगे तो मैं पेले इसको निकाल लियता हूं कुरा साथ आ चीट्रा के थीचना परेगा मेंन पख्राइंड आपको आपको इन इनफोर्मेशन दिया गया मैं बता देता हूं 46 की जगा 45 वे टूल्स एक तरह केसे मलता है आपको इसकी एक दे सकते हैं इसकी जो केस है केस को भी जो है इंक्लूडेट कर दिया गया है और 46 को इसकी प्राइजिंग से कंपरेजिंग करें तो यह जो पूरा सेट है वह आपको 500 के अंदर मिल जाता है तो बत्म लगवा किसका दस रुपय जो है प्राइज अकमाल कर चल सकते हो इस तो रहा मुता है और जादा घंड़ीं और चल को ऊपकेजिंग लेने से पहले बाकी इसको भी निकलते हैं यह भी थोड़ी सी टाइट फिट है तो पैकेट में निकाल लेते हैं तो बॉक्स इस तरह से बॉक्स जो पिजब चुगा है और यहां पर हाथ लगाने से अच्छे से बिलकुल सॉफ्ट मिला है दस रुपे में आरका क्या ही देगा प्लास्टिक क्वालिटी तो एकदम शीट जैसा लगता है बिलकुल क्यारी करने के लिए यह बॉक्स बिलकुल भी सही नहीं है अलग से आपको पच्छेस कनवा ज़रूत पर सकता है हलाकि अगर आप तपर या या फिर स्टैंड या फिर कुछ दूसरे प्रैंड्स में अग जो है आपको बहुत ही अच्छा क्वालिटी की यह जो है एक से दूसरे कर सकतो भागिस को खोलते हैं तो कुछ इस परकार से जो हमें बिच बेगारा जो निकल जाती है यहां पर फोन दिया गया तो इसका अटाता हूं यहां पर तो इससे प्लस शाप्ट दिया गया चले इ तो यहां पर बिट मिलती है देखो तो पी एच सीरीज में बन मिल जाता है आपको और यह आसानी से निकल जाता है यहां पर क्वाटर इंच का जो लग जाएगा सिक्समयम की रहती है तो इनकी जो उपर की जो हैट है वह आपको किसी भी स्कूर डाइविंग वाले अंट्रिल मेशिन में में इसलिए आपका काम जो करवा सकते हो एक फाइदा है कोडर इंच में और हाप इंच में जो है बारा पॉइंट रहता है तो वहां पर टेन एनमंग के लिए जो है डारेक सिशुषन होता रहता है है अग्राम परैस में मिल सकता है तौ देखते हैं यहां पर के सायट में हमको एक तो 4 co 6 7 8 9 10 union 1 12 Beautiful 4 5 6 7 8 9 10 11 का सेटप मिलता है और यहां पर कौन-कौन से बीट मिलते हैं एक बार आपको धियान से दिखा दिखा देता हूं कुछ इस तरह की के बिट मिलती है यह जो आपका एलन की का काम जो है कर सकता है इसे कलिए कि हिक्जागोन है यानि 6 कौन इसमें मिल जाते हैं 8 mm की यह ह है 7 mm की यह है 6mm इसे दिखना चारれ इम आब जाता है तो 4 mm की बात करूं तो 4 mm जो है आपकी जो आते हमापे अबिव को मिल जाती है बाकि बरे बरे यह नेगटिव बीत्स और प्लस पीड जो है आपको धेखने को मिलते हैंपर जीए\' बाकि है । बीट है यह बीड भी है आपको काफी अलग-अलग साइज में मिलتे हैं के 40 है 10 15 20 25 तीज और यह 15 तक बाकी आपको जो है सॉकेट मिलते हैं चाहरे काउंट्स जो आपको मिलते हैं चाहर पांच छे साथ आठ इस तरह से जो है जादा काउट सारे मिलते हैं बीच में आपको दो मिलता है एक 5.5 एक 4.5 यह दोनों जो है आपको मिल जाता है और इसका जो सॉकेट बनाने का तरहीं का है वह काफी अच्छा है जो कि 4.5 यह कुछ इस तरह की बनाया गया है बाकी अगर साथ में से में बात करूं तो साथ में से एकदम पाइप टेप जो है बनाया गया है जो कि आपको स्टैनली में जो देखने को मता ह है बाखी एलन कीज मिलती है छोटे-छोटे बिलकुल छोटे साइस के हैं क्यूंकि बड़े साइस में अगर काम करने हो तो यह बिड्स जो आपका काम कर देगा बाकी रहाचिट मिलती है यह स्वाटके अडप्टर अडप्टर के इसाब से आप लेंथ जो है आपको इसमें प्रोपेशनल काम करना है और बड़ी आपको रेंज लेना है मतलब बड़े-बड़े काम करना है यह चोटे मोटे काम के लिए इस्तमाल होता है क्योंकि यहां पर देख सकते हो 14 mm का मैक्सिमम जो है आप बोल्ट हो जो है आप इस्तमाल मतलब काम कर सकते हो लेकिन आपको अगर बड़े रेंज में काम करना है तो आपको जो है half inch या फिर one inch के लिए आपको लेना परेगा और यहां पर यह सारे extends बार है यह जो है आपको drill machine में fit करके जो है किसी भी bit को आप operate कर सकते हो इन में से इसके अलावा आप चाहो तो यह extension को भी अपनी लगा सकते हो क्योंकि इसका जो है 6 mm तेखना से 6 mm से थोड़ा साथा तो इसली फिट हो जाएगा 10 की drill check में और जो आपकी next आती है मैं इसका demonstrate भी करके दिखाऊंगा demonstrate मैं थोड़ा सा लग वीडियो में करूंगा कि इस वीडियो का length थोड़ा सा ज्यादा हो रहा है extension में आपको जो है टी वार सेट मिल जाता है और इसका length जो है आप लगबाग एक फिट तक जो है extend कर सकते हों यह थोड़ा सा flexible shaft जो है दिया गया है थोड़ा सा hardening है और आपको flexibility अगर बरानी है तो इस तरह का एक flexible bit दिया गया है जैसे कि लगबाग सभी tools के साथ में ऐसा आता है flexible shaft लेंद पर आने के लिए आप यह दोनों इस्तमाल करता हो आप जाओ तो इस screwdriver की जैसे दिखने वाला setup की जरी जो है आप screw driver मतलब हाँ सही आप करा काम कर सकते हो सथ-सथ यहां पे पीचे की side में जो है एक्स्टेंड की करने की option दिया गया है और यह जो रैशट आपका रैशट आपको क्विक रिलीज बटन मिलता है बटन प्रेस करके ही जो आप बिट इसमें डालेंगे और बिट को जो है रिलीज कर पाएंगे easily मैं यहां पे जो है एक्स्टेंड को जो ही मैं लगा करके निखाने की कोश्च करूंगा तो डिरेक्ट लिंञे करने तो यह नहीं जाएगा यह आपको जो है यह जो बटन है इसको प्रेस करना पटेगा G ONE निकल जाएगा तो कुछ कि इस तरह से तो अपको राउंड करें तो इसके ऐलप से चोटे मोटे काम जो एजी लिए नहीं इस वीडियो में दोस्तो इतना ही मैं मलता हैं नेक्च वीडियो में जिसमें डेमस्ट्रेट करूंगा तो इस वीडियो कभी ज़रूर देखिये कि यह कुछ कैसा पफॉंग कहत और रिविव जो है मैं इसका फाइनल रिविव जो है बहुत देर बात करूंगा क्योंकि एक्सपिरियंस चाहिए होगा मेरे को बीना एक्सपिरियंस के मैं कैसे बता दूँ कि यह वारती थे कि नहीं और कितना अचा है इसका जो टूटल वॉइट है लगभग एक किलो 200 ग्रा लिए लाइक कीजिए इससाए कि और भी कंटेरिंग तो लोगों चैनल को सब्सक्राब करें सकते हैं मैं मिलता अच्छ वीडियो वीडियो में तब तक के लिए शुर्य है वीडियो को देखने के लिए मैं मिलतां नेक्स्ट वीडियो में